Thank you thank you Suresh ji, आप बहुत uh, शुक्रिया आपकी मोहब्बत का। इसी तरह से मोहब्बत जो है बरकरार रखिए Sports Fact के लिए। Like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल अगर नहीं किया है तो प्लीज़। और लगातार जो है हम ग्राफिक्स के ज़रिए, फ़ोटोज़ के ज़रिए जो है आपको लगातार इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। और आज तो मेरे ख्याल से अविनाश भाई बी जी टी सीरीज़ का आज जो दिन था वो ख़त्म होते ही पूरा कन्वर्ट हो गया I P L के उसमें।
हम्म हम्म
हर जगह I P L trending, कहाँ मैच है, कब मैच है, किसका मैच है, क्या रहेगा ओकेजन, क्या रहेंगे वेन्यूज, क्या रहेंगे, पूरा मतलब स्टार स्पोर्ट्स भी अभी तो फिलहाल पूरा I P L पर ही बात कर रहा है।
हम्म
उन्होंने मैच के बारे में बात करनी बंद कर, पता है भाई india ने डोमिनेट कर दिया, क्या ही बोलेंगे।
अब नहीं यार यार पंजाब का होम ग्राउंड धर्मशाला क्यों रख दिया है?
हाँ, इस बार गुवाहाटी दोनों में, हम्म और गुवाहाटी को भी इस बार थोड़े मैचेस दिए गए, बारह बारह वेन्यूज दिए गए, दस टीमों के बारह।
कि मोहाली में मोहाली में हम्म गुवाहाटी को टोटल बारह, हाँ दस टीम है, बारह वेन्यूज दिए गए हुए हैं। चलिए इसके बारे में एक बाद में बात करेंगे हम I P L के बारे में। लेकिन यार स्टीवन स्मिथ को हो क्या गया यार, मतलब हम लोग बड़ा डर रहे थे और इस तरीके से इतना औसत से भी घटिया बल्लेबाजी इनसे हो रही है, मतलब इसके बारे में सोच ही नहीं सकता। हालांकि टीम india है, लेकिन हम लोग चाहते हैं यार बंदे रन बनाए, हर कोई स्टीव स्मिथ को रन बनाते हुए अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। पिछले बार भी जब उन्होंने दौरा किया था, चार सेंचुरी उन्होंने लगाई हुई थी, अच्छे अच्छा दौरा किया था और I think चार सौ के आसपास तीन या चार सेंचुरी बनाई थी अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। तो अच्छा खासा यार अश्विन एकदम उनके दिमाग में चढ़ गए हैं और निकल ही निकल ही। ये छठा या सातवीं सातवां मर्तबा है जब अश्विन ने इनको आउट किया हुआ है स्टीव स्मिथ को। और मुझे लग रहा है कि अगली पांच पारियों में जो है कम से कम तीन दफा तो और जो है आर अश्विन आउट करेंगे, या तो अश्विन आउट करेंगे या फिर जडेजा आउट करेंगे, क्योंकि बाद बाकियों से तो आउट होने वाले हैं नहीं ये, और बाद बाकी किसी से भी आउट नहीं होगा। तो यार उसका भी। और मानस लबुशेन यार बड़ा बल्लेबाज बना फिरता था वो अपने आप को, यार दुनिया का नंबर वन बैट्समैन है ये है, india में फट गई इनकी अच्छे आते हुए, कॉफी बना रहे हैं, बस कॉफी बना रहे हैं।
<laughs> इनका भी हाल वार्नर जैसा हो रहा है रेड बॉल फॉर्मेट में।
हाँ बिल्कुल वार्नर जैसा है, आप होम ट्रैक बुली बन गए हैं एकदम से।
हम्म
चलो ठीक है, आपने घर में बहुत सारे रन बनाए, ये है वो, लेकिन आप दुनिया के नंबर वन बल्लेबाज ऐसे नहीं कहलाओगे। जब आप घर में ही रन बनाओगे और बाहर रन ही नहीं बनाओगे तो ऐसे तो नहीं चलेगा बिल्कुल भी। तो मुझे लग रहा है अश्विन अश्विन जो है ना नेस्तो नाबूद कर दिया, और भारत ने सीरीज शुरू होने से पहले ही सीरीज जीत ली थी। जिस तरीके से इन लोगों ने महेश पिठिया को लाया हुआ है, इनको लाया हुआ है, यार रिबॉक और रिबुक में फर्क होता है ब्रो। और आ, महेश पिठिया तो गेंदबाजी करने के लिए आएंगे नहीं आपको मैच में, जो आप उनको बहुत अच्छे तरीके से खेल रहा है। खबर यही आई थी कि महेश पिठिया जब गेंदबाजी कर रहे थे ऑलरेडी जो है वो चार पांच बार जो इनको आउट किया, तो स्टीवन स्मिथ को नेट्स में भी आउट किया हुआ था, तो स्टीव स्मिथ एकदम पूरी तरह से बिखर चुके हैं इस समय।
माइंडसेट की बात है ना अविनाश भाई, बिल्कुल माइंडसेट की बात है। कोशिश की गई कि उनको पढ़ा जाए, बट भाई Ashwin out of the syllabus ही आएंगे हमेशा। आप कितना भी रीड कर लो उनसे बेहतर नहीं रीड कर सकते, बहुत चालाक हैं वो इस चीज में।
हम्म।
वीडियोस देख लो आप अश्विन के, कैसे बॉल घुमा रहे, क्या बॉल डाल रहे, कैरम डाल रहे हैं, अंदर डाल रहे, बाहर डाल रहे। नहीं भाई, अश्विन को नहीं पढ़ पाओगे आप। रेड बॉल फॉर्मेट में तो अश्विन का कोई तोड़ है ही नहीं। साढ़े चार सौ ज्यादा विकेट ऐसे ही नहीं लिए उन्होंने। प्रतीक जोशी क्या कैसे हो ब्रो? बस एकदम बढ़िया प्रतीक भाई, आप कैसे हो? सुरा सुरेश जाट गुड जॉब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, इसी तरह से प्यार बनाए रखिए। प्रतीक जोशी कैसे हो दिव्यांश भैया? बिल्कुल भाई एकदम बढ़िया, आप कैसे हो प्रतीक और क्या हालचाल है? और बहुत टाइम बाद आप हमसे जुड़े हैं, उम्मीद करते हैं आ, कि आप इसी तरह से जो है रेगुलर आएंगे लाइव सेशन में और प्यार बरसाएंगे Sports Fact पर फिर से वीडियोस देखकर, लाइव देखकर, शेयर करके, लाइक करके, सब्सक्राइब करके। और सुबह जब जब ये मैच स्टार्ट हो रहा था तो कमेंट्री में एक डिस्कशन चल रहा था अविनाश भाई कि डेविड वार्नर, आ, हर कोई बोलता है ऑल टाइम ग्रेट में आते हैं ओपनर के, उसमें अगर चालीस से ज्यादा सेंचुरीज हैं, टीम इंडिया में पंद्रह साल से खेल, मतलब टीम इंडिया में आकर इंडिया में आकर पंद्रह साल से खेल रहे हैं, आईपीएल खेल रहे हैं, आईपीएल को तो खैर ग्रेट है वो बिल्कुल माना, बट इंडिया भी आते हैं, बहुत सारे बहुत एक्सपीरियंस है, बट ये सब कॉन्टिनेंट में रन नहीं बनाते।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनके रन है australia में और साउथ अफ्रीका में, इनफैक्ट इंग्लैंड में इनके रन नहीं, एशेस खराब जाती है वहां पे हमेशा। इंडिया आते हैं यहाँ पर हमेशा अश्विन जो है परेशान कर देते। तो यही कमेंटेटर्स ये सवाल पूछ रहे थे कि भाई कोई बल्लेबाज अगर सिर्फ अपने घर में बनाए या एक आध और देश में बना दे और बाकी देशों में ना बनाए तो क्या वो ऑल टाइम ग्रेट की श्रेणी में आता है? फर्क मतलब ये सवाल था कमेंटेटर्स का, और बिल्कुल उनका भी जवाब भी यही था कि नहीं, हमारे हिसाब से David Warner all time great की लिस्ट में नहीं है, क्योंकि australia में रन बना रहे, साउथ अफ्रीका में बना रहे, बट इंग्लैंड में नहीं बना रहे, इंडिया में नहीं बना रहे, श्रीलंका में नहीं बना रहे। तो जब आप ऐसे बल्लेबाज हो जो आप सिर्फ कंडीशन को देखकर आप रन बनाते हो या जो सूट करती है आपको वही रन बनते हैं, तो फिर ऑल टाइम ग्रेट थोड़ा ना कहेंगे उन्हें। ऑल टाइम ग्रेट कहेंगे virat kohli को, भाई हर जगह पर हर देश में जाकर रन बनाए हैं, सब कॉन्टिनेंट हो, स्विंगिंग कंडीशन हो, इंग्लैंड हो, australia हो, साउथ अफ्रीका हो, न्यूजीलैंड हो, भारत हो, श्रीलंका हो, वेस्ट इंडीज हो, जहां भी गए वहां रन बनाकर आए। तो ए बी डिविलियर्स ऐसा नाम है जो हर जगह रन बनाकर आए, virat kohli, सचिन तेंदुलकर, खैर वो तो अलग जमाना था, अभी हम इस जनरेशन की बात करें। यहाँ पर जो रूट एक अच्छे बल्लेबाज है जो हर जगह जाकर रन बना, इंडिया में दो सौ मार के चले गए, australia में रन बनाते हैं, साउथ अफ्रीका में बनाते हैं, न्यूजीलैंड में बनाते हैं। केन विलियमसन एक अच्छा नाम है, बट स्टीव स्मिथ बहुत अच्छे नाम है इसमें कि फैब फोर में, फैब फोर वाले तो भाई चारों तगड़े हैं, हर जगह जाकर रन बनाते हैं, बट डेविड वार्नर नहीं यार। डेविड वार्नर इतना एक्सपीरियंस लेकर आते हैं, टीम इंडिया को जानते हैं अच्छे से, इंडिया की पिचेस से इतने ज्यादा वाकिफ हैं, आईपीएल यहीं खेलते हैं, आईपीएल में तो बहुत रन बनाए भाई, आईपीएल के तो ग्रेट में से एक है A B de Villiers, Chris Gayle, David Warner, ये तीन जो खिलाड़ी हैं फॉरेनर्स में अगर बात की जाए ओवरसीज में तो आईपीएल में इनसे बेहतर कोई नहीं है, और बाकी तो खैर है ही। तो वार्नर का यार यही है कि चीर फाड़ हो जाती बेचारों की, मतलब अब मुझे लगता है कि शायद थर्ड टेस्ट में से ड्रॉप हो जाएंगे, मुझे अब लग रहा है कि अब ड्रॉप हो जाएंगे, अब नहीं सहेगी australia.
हम्म।
प्रतीक जोशी, हाँ हाँ भाई I P L, बिल्कुल I P L के बारे में आपको जरूर अपडेट देंगे। प्रतीक जोशी, अच्छा भाई वो जहाँ भी हैं अभी ठीक हैं, बढ़िया हैं, और उम्मीद करते हैं वापसी होगी, देखते हैं क्या होता है अपडेट। बाकी तो खैर लगातार हम लोग आपके साथ बने हुए हैं। कुछ सवाल हो तो और कीजिए इस मैच से रिलेटेड, आज के पहले दिन से रिलेटेड, कि क्या लगता है कितना स्कोर टीम इंडिया जो है बना पाएगी, और क्या लगता है इस मैच में कितने रन या कितनी पारी से कैसे जीत होगी मतलब टीम इंडिया की, क्या पहली इनिंग जैसी बड़ी जीत होगी एक पारी और रन से, या फिर पारी या कम और रन से, या फिर रनों से, क्या टीम इंडिया को चौथी पारी में बल्लेबाजी करनी पड़ेगी जिस तरह से हालात लग रहे हैं, क्या लगता है आप लोग को? आप लोग अपने सवाल जरूर दागिए, हम सवाल लेने के लिए बैठे हैं, आपके जवाब देने के लिए बैठे हैं, तो आप लोग सवाल पूछिए। और जो लोग भी अभी जुड़े हुए हैं प्लीज़ अगर लाइक नहीं किया तो कर लीजिए, शेयर नहीं किया कर लीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लीजिए, और शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपको पता है कि हम लगातार आपके लिए अपडेट्स लाते हैं टाइम टाइम पर, और लाइव सेशन में भी आते हैं, आपसे बातचीत करते हैं। तो प्लीज़ आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। फोटोज़ के ज़रिए हम आपको दिखा रहे हैं कि भाई टीम इंडिया ने किस तरह से आज australia को नेस्ता नाबूद किया। अश्विन जड्डू एक बार फिर जो है australia के दिमाग में, दिलो दिमाग पर छाए रहे, और ख्वाजा और हैंड्सकॉम इन दोनों को छोड़कर, और पैट कमिंस ने अच्छा खासा थोड़ा सा स्ट्रगल किया वहाँ पे, कोशिश की, बट इन तीनों के अलावा कोई भी ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी टिक नहीं पाया, दिख नहीं पाया, समझ नहीं पाया। मैं मोहम्मद शमी ने शुरुआत से जो है कहर बरपा दिया था, उसके बाद फिर जड्डू अश्विन आए तो फिर वो तो उनकी तो बात ही अलग है भाई, उनको तो खेलना ही नहीं, मतलब खेल ही नहीं पा रहे। तो अक्षर पटेल विकेटलेस रहे, ज़्यादा गेंदबाजी मिली नहीं, बारह ओवर करे उन्होंने, बट मोहम्मद सिराज थोड़ी सी इंजरी है उनको, आ, क्योंकि उनका जब डेविड वार्नर की गेंद पर उन्होंने रोका था तो उसके बाद थोड़ा सा लग रहा था इंजरी है कहीं ना कहीं हाथ वगैरह में, उंगली में। तो देखते हैं कि वो कल वापसी मतलब फील्ड पर आते हैं कि नहीं जब इंडिया की गेंदबाजी आएगी, क्योंकि ज़रूरी है। टीम इंडिया दो पेसर्स के साथ खेली है, स्टार्टिंग में पेसर्स को अच्छा खासा जो है मूवमेंट मिल रहा है, जिस तरह से मोहम्मद शमी ने आज गेंदबाजी की, ट्रेविस हेड को आउट किया, डेविड वार्नर का आउट किया, उसके बाद नेथन लायन को आउट किया, तो पेसर्स को भी मदद है बट उतनी नहीं जितनी स्पिनर्स को है। तो australia एक सौ छियालीस साल में पहली बार एक पेसर के साथ उतरा है australia, जहां पर एक ही पेसर है और कोई पेसर ही नहीं है उनके पास, तीन स्पिनर्स हैं, उसके बाद दो पार्ट टाइमर्स अगर कहें।